Hey guys, a very good morning to all of you. You are watching Success IQ। आज है 11 October और आज का जो भी इम्पोर्टेंट vocab है सारा का सारा the Hindu के एडिटोरियल सेक्शन से कवर किया गया है। एकदम शॉर्ट वीडियो होता है, अर्ली 4 to 5 minute का वीडियो, 2x 4x पे देखिएगा तो और ज़्यादा ये कम हो जाएगा, है ना। चलिए शुरू करते हैं एक पॉजिटिव कोट के साथ। नेल्सन मंडेला का एक कोट है जिसमें ये बताया गया कि it always seems impossible until it is done. जब तक ये कोई भी काम होता है ना, कर नहीं लिया जाता है ना, मतलब कर लिया नहीं जाता है, तब तक वो इम्पॉसिबल ही लगता है। करने के बाद लगता है चल यार ये तो पॉसिबल है, है ना। तो इसलिए हर एक काम को करते रहना यार, अच्छे ढंग से करना है एकदम, ताकि एग्जाम अच्छे से क्रैक हो जाए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो वर्ड है वीर, जो कि एक वर्ब है जिसका मतलब होता है to change the direction suddenly. अचानक इधर जा रहा है इधर घूम जाना, इधर जा रहा है इधर घूम जाना, है ना। और ख़ास करके ये गाड़ी के लिए यूज होता है या फिर किसी आदमी के लिए भी यूज होता है वीर, जिसका मतलब हो गया अचानक मुड़ना, है ना। नेक्स्ट है जैसे यहाँ पे इलिसिट, जो कि एक वर्ब जिसका मतलब होता है to manage to get information, fact, reaction from somebody. मतलब होता है ना किसी से कोई अगर फैक्ट निकलवाते हैं ना, ठीक, जैसे ए नाम का व्यक्ति है, इसको बोल बोल करके हाँ तुम ये बताओ ये बताओ, सब कुछ एकदम या तो फोर्सेबली या फिर एकदम पुला करके भी उसको इलिसिट ही कहा जाता है। स्टैचर जो कि है एक नाउन जिसका मतलब होता है the importance and respect that somebody has because as opinion. देखिए सिंपल सा बात है, अगर आपके स्किल के अकॉर्डिंग अगर आपको रिस्पेक्ट मिलता है ना, उसको स्टैचर कहा जाता है, है ना। और नेक्स्ट है हिंडर, जो कि एक वर्ब है जिसका मतलब होता है to make it more difficult for somebody. मतलब सिंपल सा होता है किसी के लिए काम में बाधा डालना ना, उसको हिंडर कहा जाता है। स्पेक्टेकुलर जो कि एक एडजेक्टिव, इसका मतलब वेरी इंप्रेसिव टू सी, मतलब देखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव टाइप का एकदम नहीं देखते हैं एकदम लोग हर जगह एकदम अट्रैक्टिव बनाया जाता है किसी चीज़ को, या फिर खास करके लड़कियां लोग भी निकल जाती है ना अट्रैक्टिव दिखाने के लिए, लड़के लोग भी निकल जाते हैं ना थोड़ा सा दिखावा, अंदर कुछ रहता ही नहीं है, सब दिखाने के लिए एकदम इम्प्रेसिव थोड़ा सा जता कि एकदम शानदार है ना। लेकिन खासकर यहाँ पे जो यूज किया जा रहा है ना किसी व्यू को लेकर के या फिर किसी साइट को लेकर के, है ना, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर रहता है। पंडाल वगैरह, दुर्गा पूजा भी ख़त्म हुआ है, एकदम शानदार शानदार, है ना, स्पेक्टिकुलर कहा जाता है। इंड्योरेंस जो कि है एक नाउन जिसका मतलब होता है the ability to continue doing something painful और difficult for a long period of time without complaining. बोलते हैं ना, मतलब बिना एकदम किसी कष्ट कारक अथवा कठिन श्रम को लंबे समय तक जारी रखना, मतलब सहन के साथ एकदम बिना कंप्लेन किए हुए काम को एकदम पूरा करते रहे, कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं, ठीक है ना, बिना कंप्लेन के, उसको एंड्योरेंस कहा जाता है। क्वेस्ट जो कि एक नाउन जिसका मतलब होता है a long search for something that is difficult to find, मतलब एक ऐसा चीज़ जिसको मतलब थोड़ा सा खोजना पता करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है ना, ठीक है, लंबे समय तक उसका जांच पड़ताल चलता रहता है, तो उसको क्वेस्ट कहा जाता है।
रिपीचेज जो कि है एक नाउन जिसका मतलब होता है, जैसे सिंपल सा बात है, मान लीजिए कोई खिलाड़ी है, ठीक है, एक बार हार गया है ना, उसको फिर से दूसरा चांस दिया जाता है ताकि वो मतलब क्वालिफाई कर सके। सिंपल सा उसका मतलब यही होता है, मतलब दोबारा चांस दे दिया जाना, उसको रिपीचेज कहा जाता है। इन सब जो कि एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है to reach or come to a place, condition or situation that was not planned expected, मतलब वैसा कुछ हो जाना, वैसे स्थिति में आ जाना जो कि एक्सपेक्ट ही नहीं किया गया रहता है, सोचा गया ही नहीं रहता है, उसको इंटसप कहा जाता है। ब्रोथेल जो कि एक नाउन है जिसका मतलब था वेश्यालय, मतलब जहाँ पे प्रोस्टिट्यूट्स का धंधा पानी होता है ना, जहाँ पे जो वैसा जो घर होता है ना, ठीक है ना, <coughs> उसको ब्रोथेल कहा जाता है। पेरिल्स एक नाउन है जिसका मतलब होता है सीरियस एंड इमीडिएट डेंजर, जो खतरा वाला से भरा पड़ा रहता है ना, पेरिल्स कहा जाता है। होल अप जो कि एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है किसी चीज़ को छुपा देना, हाइड कर देना, कंसील वन से मतलब एकदम ढक देना, छुपा देना, होल अप कहा जाता है। क्रम्बल का मतलब क्या होता है, एकदम पार्ट बाई पार्ट में मार देना, टुकड़े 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 कर देना, एकदम पूरा क्रम्बल कहा जाता है। पिंच ऑफ सॉल्ट जो कि एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है not to take it too seriously और टू, मतलब किसी चीज़ को ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना, एकदम हल्के में लेना, एकदम हौले हौले एकदम, है ना। अब पिंच ऑफ सॉल्ट कहा जाता है। ये आज का सेशन कैसा लगा आप लोग कमेंट में लिख के जरूर बताएं। जो पहली बार देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। देखते रहे success IQ। Bye bye, take care, have a nice day.